नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आपके लिए झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा JTET 2024 की तैयारी को लेकर के। तो यदि आप झारखंड में शिक्षक पात्रता परीक्षा 1 से 5 और 6 से 8 विज्ञान की तैयारी करना चाहते हैं तो आपके लिए यह सबसे बेस्ट होगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको only for JCERT text book का क्लास 6 टू 10 तक का पूरा सब्जेक्ट का chapter wise note, hand written notes बना हुआ है। आप यहाँ से अगर एग्जाम में पढ़ करके जाते हैं तो आप ये समझिए कि आपका लगभग यहाँ से 80% प्रश्न जो है आपको भिड़ने वाला है। तो आपको जैसे ही यह वीडियो मिलता है, आपको मोबाइल नंबर दिया गया है, आप उस नंबर से ज़रूर संपर्क करके यहाँ से सारे नोट्स पीडीएफ परचेज कर लेंगे और साथ ही साथ क्लासेज भी आपकी ज्वाइन हो जाएगी। तो अच्छे तैयारी के लिए और कम पढ़ करके ज़्यादा ज़्यादा अंक उठाने के लिए, प्रश्न कम पढ़े ज़्यादा अंक उठे, इसके लिए आप सभी यहीं से ही जुड़ेंगे। बाजारू किताब देखिए एकदम नहीं पढ़िएगा, क्योंकि वहाँ से एक भी प्रश्न आने जाने वाला नहीं है। सिर्फ JCERT text book को पढ़ने के लिए यहाँ से जुड़े। चलिए चलते हैं महत्वपूर्ण।
इस वीडियो में हम आपके लिए जो है क्लास सेवन, क्लास सेवन विज्ञान का एक्सरसाइज ग्यारह को लेकर के आए हुए हैं। जो पाठ है आपका अम्ल, क्षार और लवण, ठीक है, अम्ल, क्षार और लवण। और अभी तक के जितने भी एग्जाम में शिक्षक पात्रता परीक्षा हो रहे हैं, अभी तक के जितने भी शिक्षक पात्रता परीक्षा विभिन्न राज्यों में हो रहे हैं, यहाँ से एक प्रश्न निकल करके अवश्य आता है। एक से दो प्रश्न आपके एग्जाम में पक्के आते हैं, ठीक है। अब देखिए, यदि आप एक से पाँच के शिक्षक हैं तो अभी झारखंड में देखिए सामान्य ज्ञान लागू कर दिया गया है, सामान्य अध्ययन लागू किया गया है, ठीक है। पर्यावरण अध्ययन नहीं है, आपको बता देते हैं। तो सामान्य अध्ययन में आपको यहाँ पर gk के अंतर्गत ये सारी चीज़ों को पढ़ना है, ठीक है, चाहे वो JCERT class six to ten का विज्ञान हो या JCERT class six to ten का सामाजिक विज्ञान, दोनों आपको एक से पाँच शिक्षक के लिए पढ़ना है, ठीक है। तो आपको ये gk के अंतर्गत काम करेगा, लेकिन जो शिक्षक सिक्स टू एट के लिए ओनली फोर तैयारी कर रहे हैं तो उनको ये विज्ञान सेशन के अंतर्गत चला जाएगा। तो आप सभी देखिए जुड़ करके सिक्स टू टेन तक का JCERT का पूरा कंप्लीट नोट्स यहाँ से पढ़ना मत भूलिएगा। नोट्स के साथ साथ आपको क्लास भी मिल रहा है। ऑफर देखिए यहाँ पर अब समाप्त हो चुका है, ठीक है, ऑफर अब आपका समाप्त हो चुका है। जो 500 वाला था वो अब सीधे आपको एक हज़ार रुपये में मिलेंगे, यानी 900 रुपये आपको पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप सभी जल्दी से जल्दी जुड़िए, नहीं तो इसके बाद इसकी राशि और बढ़ने वाली है। तो आप जल्दी करेंगे और ज़रूर जुड़ जाएंगे, ठीक है। चलिए देखिए, अम्ल स्वाद में होते हैं, अम्ल स्वाद में होते हैं, आपको बताना है खट्टा, मीठा, तीखा या कड़वा। यूपी टेट में दो बार, एच टेट में एक बार, राजस्थान टेट में एक बार पूछा गया प्रश्न है। तो अम्ल स्वाद में कैसे होते हैं? अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं, इसका राइट आंसर ये होगा। सारा प्रश्न देखिए आया हुआ आपको हम यहाँ पर बताते चलते हैं, आपको यहाँ पर सारा पीडीएफ हैंड रिटन नोट्स देते जाते हैं, तो आप सभी अभी के अभी अवश्य जुड़िएगा, ठीक है।
इसमें कौन अम्लीय है आपको बताना है, इसमें कौन अम्लीय है, नींबू, संतरा, दही या सभी। तो जी, जो नींबू है, जितने खट्टे चीज़ है वो सभी किस में आते हैं, अम्ल में आते हैं। तो ये सभी यहाँ पर जो है अम्लीय है, सभी अम्लीय चीज़ है, इसलिए इसका राइट आंसर सभी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिएगा, क्षार का स्वाद होता है, क्षार का स्वाद होता है कैसा होता है आपको बताना है, अम्लीय, मीठा, कड़वा या खट्टा। ठीक है, तो क्षार का स्वाद जो होता है वो कैसा होता है, तो क्षार कड़वा होता है, क्षार का स्वाद कड़वा होता है। ये राजस्थान टेट में एक बार और हरियाणा टेट में एक बार, ठीक है, पूछा गया प्रश्न, क्षार का स्वाद होता है, राइट आंसर इसका कड़वा हो जाएगा। कैसा होता है, कड़वा होता है। अगला, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है। देखिए ये प्रश्न आपको बता देते हैं कि इसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है। एक प्रश्न आपके एग्जाम में छपेगा तो छपेगा, 101% आपको हम गारंटी दे रहे हैं, 101% गारंटी दे रहे हैं। आप सभी इसको जरूर देख लीजिएगा। और JCERT का जितना जो टॉपिक दिया जा रहा है आप तो देखना कभी भी मत भुलाइएगा, नहीं तो आप इसमें कहीं ना कहीं आप धोखा खाने जा रहे हैं। और बहुत से लोग फेस का चक्कर में पड़े हुए हैं कि हम फेस वाला वीडियो देखेंगे। आप देखिए कोई बात नहीं है, लेकिन आपको JCERT कहीं नोट्स किसी ने भी नहीं बनाया, ठीक है। सबको सिर्फ और लूसेंट और यहाँ पर अरिहंत और आपको यहाँ चीफ पढ़ाने में लगे हुए शिवांगन, वो सब कुछ नहीं आएगा, धरा के धरा रह जाएगा। देखिए इतने मेहनत से आपको ये नोट्स बना हुआ है, वो आप लेकर के पढ़िए और पढ़िएगा तो 101% गारंटी ही दे रहे हैं हम आपको कि आपका रिजल्ट होगा तो होगा। इसलिए आप देखने के बाद यहाँ से पूरा पीडीएफ और पूरा क्लास जरूर देखिए, आपको बहुत कम समय में सारा चैप्टर वाइज हम आपको कंप्लीट करवा देंगे और वहां से आपका क्लियर हो जाएगा जेटेट, ठीक है। तो सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है, एसिटिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल या लैट्रिक अम्ल, ठीक है। तो सिरका में जो होता है यहाँ पर आपको एसिटिक अम्ल पाया जाता है। सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है, एसिटिक अम्ल पाया जाता है, याद रखिएगा। चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? देखिए होता क्या है ना, चींटी का डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है, 101 बार ही प्रश्न पूछा गया है। और हर राज्य, नाम क्या ले आपको, हर राज्य के शिक्षक पात्रता परीक्षा में प्रश्न आया है, हर राज्य की बात बता देते हैं, यहाँ तक भी आया हुआ है, ठीक है। तो चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है, फॉर्मिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल या एसिटिक अम्ल। तो देखिए डंक वाली चीज़ों को आपको बता देते हैं, कभी देगा डंक, डंक खाली याद रखिएगा। डंक वाली चीज़ें जितने होती हैं ना, वो हमारे बॉडी में जब काटते हैं तो बॉडी में फॉर्मिक अम्ल छोड़ देते हैं। कौन सा अम्ल छोड़ देते हैं, फॉर्मिक अम्ल छोड़ देते हैं। और यही फॉर्मिक एसिड जो है हमको क्या करता है, तो हमारे शरीर में बहुत अधिक जलन देने लगता है, ठीक है। तो डंक वाली चीज़ें में फॉर्मिक अम्ल मार दीजिएगा एग्जाम में, फॉर्मिक अम्ल आपका सही होगा, ठीक है। तो किसी के भी डंक में फॉर्मिक अम्ल है जिससे शरीर को हमारा नुकसान होता है।
नींबू व संतरा में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ये प्रश्न अब तक ग्यारह बार आपको बता दे रहे हैं, ग्यारह बार शिक्षक पात्रता परीक्षा में पूछा गया और हर राज्य के शिक्षक पात्रता में पूछा गया है, यहाँ तक झारखंड में भी पूछा गया है, ठीक है। नींबू व संतरा में कौन सा अम्ल पाया जाता है? एसिटिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल या कोई नहीं, ठीक है। तो नींबू व संतरा में जो होता है, देखिए नींबू व संतरा, संतरा में साइट्रिक अम्ल होता है। क्या होता है? साइट्रिक अम्ल पाया जाता है आपका, ठीक है। सिरका में एसिटिक अम्ल और डंक वाला में फॉर्मिक अम्ल और नींबू और संतरा में साइट्रिक अम्ल। कौन सा अम्ल? साइट्रिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। तो साइट्रिक अम्ल को याद रख लीजिएगा नींबू और संतरा में। दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? 101 बारी प्रश्न पूछा गया है, एक दो बार की बात मत कीजिएगा, 101 बारी प्रश्न पूछा गया है कि दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? एसिटिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल। फॉर्मिक अम्ल किसमें? डंक वाली चीजों में। साइट्रिक अम्ल किसमें? सिरका में। और एसिटिक अम्ल, अम्ल की सिरका में एसिटिक अम्ल था और यहाँ पर जो था आपका संतरा, संतरा इस सब में साइट्रिक था। अब देखिए लैक्टिक अम्ल क्या है? लैक्टिक अम्ल। तो ये दही में जो होता है यही अम्ल पाया जाता है, लैक्टिक अम्ल। दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। आंवला में कौन सा अम्ल पाया जाता है? आंवला में कौन सा अम्ल पाया जाता है आपको बताना है। एसिटिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल या टार्टरिक अम्ल। आंवला में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ठीक है, तो आंवला में जो होता है आपको एस्कॉर्बिक अम्ल पाया जाता है। और ये ग्यारह बार अभी तक एग्जाम में पूछा गया है। आप देखिएगा आंवला वाला प्रश्न, तो ये भी प्रश्न आपका इंपॉर्टेंट है, यानी जेसीईआरटी में सारा प्रश्न केवल इंपॉर्टेंट ही होता है, उससे एक बाहर नहीं आ रहा, कुछ भी प्रश्न आपका कहीं भी जुड़ सकता है। तो सभी को जेसीईआरटी के प्रति आइए और सबको जुड़ करके यहाँ से पढ़िए। पालक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? एसिटिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल, ठीक है। ये पालक वाले जो प्रश्न है यूपी टेट, एच टेट और सीजी टेट तीनों में पूछे गए पालक, ठीक है। तो पालक में कौन सा, हर साल देखिए होता है ना, तो यहाँ से एक प्रश्न रहता है पालक में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो पालक में जो होता है देखिए यहाँ पर ऑक्जेलिक अम्ल एक पाया जाता है, ठीक है। एसिटिक अम्ल हो गया था, लैक्टिक अम्ल दही के लिए हो गया था, एस्कॉर्बिक अम्ल आपका आंवला और संतरा के लिए हो गया था, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर अब आपका बच आगे है और देख लेते हैं क्या क्या इसमें अम्ल का है। देखिए अगला है इमली, अंगूर और कच्चे आम। इमली, अंगूर और कच्चे आम्ल में कौन सा अम्ल पाया जाता है? ठीक है, सिरका में एसिटिक अम्ल, दही में लैक्टिक अम्ल और डंक में फॉर्मिक अम्ल और अब बच गया टार्टरिक अम्ल। तो इमली होगा या अंगूर होगा या कच्चा आम, सब में टार्टरिक अम्ल पाया जाएगा। क्या पाया जाएगा? सब में टार्टरिक अम्ल ही पाया जाता है। चूने का पानी में कौन सा क्षार पाया जाता है? चूने का पानी में कौन सा क्षार पाया जाता है? चूना, देखिए चूना, तो चूना में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। चूना क्या होता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। तो चूने का पानी में कौन सा क्षार पाया जाता है? तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पाया जाता है, ठीक है। कौन पाया जाता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पाया जाता है।
दूधिया मैग्नीशियम या मिल्क ऑफ मैग्नीशियम किसमें पाया जाता है? दूधिया मैग्नीशियम या मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जिसको कहते हैं किसमें पाया जाता है? ठीक है, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड तो चूना के लिए होता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का मतलब हो जाएगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। क्या हो जाएगा? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का मतलब मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होगा। क्या होगा? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होगा, याद रखिएगा। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया में मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है। <clears throat> अम्ल किस प्रकार काम करते हैं? लाल लिटमस को नीला करते हैं, नीला लिटमस को लाल करते हैं, हरा लिटमस को नीला करते हैं और हरा लिटमस को पीला करते हैं। ठीक है, देखिए आप लोग सभी को इसमें पढ़े हुए हैं, सभी को जानते हैं। जो अम्ल होता है या क्षार होता है, यही दो पूछता है ना आपसे एग्जाम में। तो अम्ल होता है तो या तो वो लाल लिटमस को नीला वाला में आपको मारना है या नीला लिटमस को लाल, यानी लाल का संबंध नीला से होता है और नीला का संबंध लाल से होता है। लेकिन कौन लाल से शुरू होगा, कौन नीला से शुरू होगा, यहाँ पर कंफ्यूजन होता है। चलिए इसी कंफ्यूजन को हम लोग देखिए यहाँ कुछ माध्यम से दूर कर लेते हैं। ठीक है, कुछ माध्यम से दूर कर लेते हैं। ठीक है, अम्ल कहेगा ना, ध्यान दीजिएगा, अम्ल, अम्ल कहेगा तो दिमागवा में जानते हैं क्या आता है, ल है ना भैया, तो लाल से स्टार्ट करो, लाल से स्टार्ट करो तो लाल से नीला करेगा, वो अम्ल है। इसको एकदम गलती है, आपको बता दे रहे, एकदम गलती है। यही तो एक चीज याद रखिएगा, ल है तो लाल से नीला मत कीजिएगा, आप लोग मत कीजिएगा, मत कीजिएगा। क्या कीजिएगा? तो अम्ल है ना, अम्ल बोला है ना, तो दिमाग में तो ये बन रहा है ना कि ल है तो लाल से नीला करेंगे, लेकिन इसको जस्ट उल्टे कीजिएगा, अम्ल है तो नीला से स्टार्ट कीजिएगा, नीला से लाल, नीला से लाल। अब अम्ल वाला यदि आपका कॉन्फिडेंस लेवल 101% है तो क्षार वाला कौन हरा सकता है? जब अम्ल ही मेरा नीला से लाल हो गया तो क्षार का होगा, लाल से नीले ना होगा, दुइये को तो हो भी करता है, होता है कि ना होता है। तो एक ऊपर कॉन्फिडेंस बना लीजिए अम्ल पर, क्षार अपने आप बन जाएगा। तो अम्ल के लिए हम क्या बोले, इसे आपको जो अच्छा लगेगा आप याद कर लीजिएगा, लेकिन हम यही जानते हैं कि अम्ल आता है ना, तो अधिकतर लोग हम ये सुनते हैं कि लाल से नीला करता है भैया, मारिए ना आप भी टिकवा। नहीं, अम्ल है, ल है तो लाल से मत स्टार्ट कीजिए, नीला से स्टार्ट कीजिए, नीला से लाल, नीला से लाल। एक अम्ल वाला जब आपका कंफ्यूजन दूर रहेगा ना तो क्षार तो ऑटोमेटिक बन जाएगा, जस्ट उल्टा होगा। यदि अम्ल नीला से लाल कर रहा होगा तो क्षार लाल से नीला करेगा। क्लियर हो गया ना? तो एकदम गांठ बांध दीजिएगा। देखिए आपको बेसिक भी प्रश्न पकड़ाने के लिए हम बहुत सारे यहाँ पर वर्क कर रहे हैं, आप सभी सिर्फ जुड़िएगा और यहाँ तैयारी कीजिएगा ना, तो 101% सफलता तो मिलना फिक्स है, इसमें कोई माने काट ही नहीं सकता है। क्षारक किस प्रकार काम करते हैं? अब देखिए क्षारक मतलब क्षार हो गया, तो अम्ल तो किया नीला से लाल भैया, नीला से लाल कर दिया, तो अब ये क्या कर देगा बोलिए, लाले से ना नीला करेगा, दुइये को होइबे करता है, तो लाल से नीला, लाल से नीला कौन में है? हाँ ये में है, मार दीजिए ना आंसर, हो गया टिकिंग। ठीक है, चलिए अगला, जिस विलयन पर अम्ल या क्षार किसी का प्रभाव नहीं पड़ता है उस विलयन को क्या कहते हैं? जिस विलयन पर अम्ल या क्षार किसी का भी प्रभाव नहीं पड़ता है उस विलयन को क्या कहते हैं? सीजी टेट में एक बार और यू टेट में, उत्तराखंड टेट में एक बार और यहाँ पर जो यूपी टेट में एक बार पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। जिस विलयन पर अम्ल या क्षार किसी का प्रभाव नहीं पड़ता उसे क्या कहते हैं? अम्लीय विलयन, क्षारीय विलयन, उदासीन विलयन या कोई नहीं। तो जिस विलयन पर अम्ल या क्षार किसी का भी प्रभाव नहीं पड़ेगा वो उदासीन विलयन के अंतर्गत चला जाएगा, न्यूट्रलाइजेशन सॉल्यूशन के अंतर्गत चला जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, चींटी जब कन, चींटी जब काटती है, चींटी जब काटती है तो त्वचा में कौन सा अम्ल छोड़ जाती है? बताइएगा कौन सा अम्ल छोड़ जाती है जिससे पगला जाता है आदमी सब, दौड़ने लगता है, कूदने लगता है, रोने लगता है, गाने लगता है, इतना परपराता है कि मत पूछिए भैया कौन सा अम्ल छोड़ दिया कि लेके नहीं गया कि आपको दे दिया, इतना बड़ा दे दिया कि रोना गाना शुरू हो गया, इतना बड़ा शरीर में इतना छोटा चिट्टी काटती है तब, ठीक है। तो चींटी जब काटती है तो त्वचा में कौन सा अम्ल छोड़ती है आपको पता है, आपको पता है तो बताइएगा, फॉर्मिक अम्ल। कौन सा अम्ल है? फॉर्मिक अम्ल, ठीक है। सिरका में एसिटिक अम्ल, डंक में फॉर्मिक अम्ल, और यहाँ पर टार्टरिक अम्ल, इमली अंगूर कच्चे आम में टार्टरिक अम्ल और पालक में ऑक्जेलिक अम्ल। ये अम्ल वाला भैया जरूर देख लीजिएगा आप सभी को, ठीक है। सभी को बताया बहाने जरूर देख के जाएगी, नहीं तो यहाँ पर आपको देखिए जेसीईआरटी का पूरा नोट्स कंप्लीट है, आप यहाँ से जुड़िएगा। आप देखिए फेस वाले के चक्कर में मत रहिएगा, नहीं तो बहुत गड़बड़ हो रहा है फेस वाले के चक्कर में, इसलिए सभी कोई पीडीएफ को देख लीजिए अच्छी तरह से। इसमें सारे चीज़ को हम कर दे रहे हैं, आपको ट्रिकी भी दे रहे हैं, साथ साथ बेसिक भी कंसेप्ट क्लियर कर दे रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, जब मिट्टी अधिक अम्लीय हो जाता है तो ऐसी स्थिति में मिट्टी को उपचारित किया जाता है। वेरी गुड। जब मिट्टी अत्यधिक अम्लीय हो जाएगा तो उसमें कोई चीज़ नहीं होगा, तो ऐसी स्थिति में मिट्टी को उपचारित किया जाएगा तो उसमें क्या मिलाया जाएगा? उसमें क्या मिलाया जाएगा? तो उसमें क्षार मिलाया जाता है, और क्षार के रूप में क्या मिलाया जाता है? बुझा हुआ चूना मिलाया जाता है, या बिना बुझा हुआ चूना, कुछ भी चीज़ मिलाया जाएगा, मिट्टी उपचारित हो जाएगी, ठीक है। इसमें अम्ल कौन है? इसमें अम्ल कौन है? यूपी टेट में एक बार, सीजी टेट में एक बार, बिहार टेट में एक बार। अम्ल कौन है? H C L, H two S O four, H N O three, कोई नहीं, सभी या सभी, ठीक है। तो देखिए एच सी एल क्या कहते हैं इसको, पढ़िए, एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, क्या बोला जाता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, अम्ल है ना। अगला, अगला देखिएगा H two S O four, H two S O four क्या पढ़ते हैं इसको? सल्फ्यूरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, अम्लों का राजा, यही तो है, इसको अम्लों का राजा भी कहते हैं हम लोग, ठीक है। अब देखिएगा एच एन ओ थ्री क्या पढ़ते हैं? नाइट्रिक अम्ल, क्या पढ़ते हैं? नाइट्रिक अम्ल, ठीक है, क्या पढ़ते हैं? नाइट्रिक अम्ल होता है। इसमें अम्ल कौन है? क्लियर हो गया ना। तो चलिए इसमें सभी होगा, यानी ई इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से इसको देख लीजिएगा, सारे को यहाँ से जुड़ के पढ़ लीजिएगा।
इसमें क्षार कौन है? क्षार कौन है? एच सी एल तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, H two S O four तो सल्फ्यूरिक अम्ल है, एच एन ओ थ्री तो नाइट्रिक अम्ल है। अब बचा देखिए एन ए ओ एच यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या बचा आपके पास? Sodium hydroxide. एक चीज याद रखिएगा, एक चीज याद रखिएगा, ओ एच ग्रुप जो आएगा ना उसको सीधे क्षार में फेंक दीजिएगा, सीधे क्षार के कचरा में उठा के फेंकिएगा इसको, तो ये क्षार में चला जाएगा। ठीक है, राइट आंसर सी हो जाएगा। इस तरह से आप देखिए यहाँ पर क्लास सेवन का एक्सरसाइज ग्यारह था, अम्ल क्षार लवण, इतने इंपॉर्टेंट प्रश्न बने थे। आपको सारा प्रश्न हमने दे दिया, दिखा दिया किस किस राज्य में आए हैं। तो आपको जैसे ही वीडियो मिलता है आप नंबर हमारा नोट कर लीजिएगा, nine six three one zero five four two two six पर संपर्क करके जरूर जुड़ जाइए। सारा नोट्स वाली क्लास कीजिए, सारे कोई नोट्स वाली क्लास कीजिए, यहीं से आपका बेड़ा पार होने वाला है। धन्यवाद।